हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एक और दूसरा चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, आप चाहो तो इसको भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों आज के दिन की अगर हम लोग बात करें, राइट, तो एक स्टॉक हम लोग को जोरदार गिरते हुए देखने को मिला है। नियर बाय आप देख सकते हो आठ परसेंट की गिरावट। एंड ये गिरावट थोड़ी सी हम लोग को खास देखने को यहाँ पे मिल रही है, क्योंकि ये जो शेयर है वो इस एक पर्टिकुलर नाम के चलते बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ था। प्लस अगर हम लोग बात करें, आप देख सकते हैं इसका maximum chart pattern, my god, लगभग सिक्सटी परसेंट गिरावट टॉप लेवल से। तो इतना गिरने के बावजूद भी एक ऐसी चीज़ थी जिसके चलते इनके जो इन्वेस्टर है वो खुद को समझाते थे कि नहीं, ये कंपनी ज़रूर कमबैक करेगी, अच्छा कर सकते हैं, डेफिनेटली फ्यूचर में कर भी सकती है। बट उनकी एक उम्मीद थी एक पर्टिकुलर खबर के चलते, वो शायद से उम्मीद अभी उनकी टूटती हुई देखने को यहाँ पे मिल सकती है, क्योंकि इस कंपनी में एक बहुत बड़े प्लेयर ने पैसा लगाया था और लगातार शेयर नीचे जा रहा था, बट वो इन्वेस्टर हम लोगों को उसने माल यहाँ पे बेचा नहीं था। बट फाइनली अभी उस इन्वेस्टर ने यहाँ पे माल बेचा है। इसके पहले भी उन्होंने माल बेचा ही था, कुछ ही चंद, अम, महीनों पहले की एक बात है, बट अभी वो कंप्लीट एग्जिट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। सो वो इन्वेस्टर कौन है? तो दोस्तों इनका नाम है जैक मा। आप सभी लोगों को पता है कि चाइना के रिचेस्ट पर्सन रह चुके हैं, अभी की पोजीशन पता नहीं कि रिचेस्ट में आते हैं या नहीं, बट इन्होंने इस कंपनी में यहाँ पे पैसा लगाया था। तो इस कंपनी, इस कंपनी मतलब मैं कौन सी कंपनी की बात कर रहा हूँ दोस्तों? यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Paytm की। यस दोस्तों, Paytm की अगर हम लोग बात करें तो इनकी जो कंपनी आप लोगों को पता ही है अलीबाबा। सो अलीबाबा ग्रुप के जो शेयर्स थे वो Paytm में हम लोग को देखने को मिलते थे। तो उन्होंने कुछ टाइम पहले कुछ हद तक माल बेचा था एंड आज के दिन बताया जा चुका है दोस्तों कि अलीबाबा ग्रुप ने उनके जो बचे हुए शेयर्स भी देखने को यहाँ पे मिल रहे थे वो भी उन्होंने बेच दिए। कितने में? लगभग लगभग आप बोल सकते हो तेरह सौ चौदह सौ करोड़ की हम लोग को डील होते हुए देखने को मिली है। मतलब क्या है कि Paytm से जैक मा की जो कंपनी है अलीबाबा, अभी हम लोग को टाटा बाय बाय करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड डेफिनेटली अभी अगर हम लोग देखेंगे कि Paytm का जो शेयर है, राइट, वो हम लोग को भागते हुए देखने को मिल रहा था पाँच दिन में, आप देख सकते हैं उन्नीस बीस परसेंट एक महीने में ज़बरदस्त रॉकेट की तरह। तो इस तेज़ी का फ़ायदा कैसे बड़े प्लेयर्स यहाँ पे उठाते हैं आप देख सकते हो। एंड इस तेज़ी में आपको पता ही है, इनको तो पता चल ही जाता है कि अच्छा खासा तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रहा है, राइट, तो अच्छा खासा भाव भी इनको यहाँ पे मिल जाएगा। तो इसी का फायदा उठाकर वो अभी हम लोग को एग्जिट होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो यही कुछ डेटा अभी हम लोग देख लेते हैं। तो इसके लिए हम लोग जाएंगे एनएसई के जो ब्लॉक डील्स, बल्क डील्स होते हैं उसमें जाएंगे, क्योंकि बड़ी डील होती है, कोई ना कोई बड़ा प्लेयर इसके अगेंस्ट यहाँ पे खरीद लेता है। तो चलिए मैं यहाँ पे सिंबल में जाता हूँ, Paytm का नाम लिख लेता हूँ एंड यहाँ पर हम लोग गेट डेटा कर लेते हैं तो आपको इजीली डेटा मिल जाएगा। ये देखिए डेटा आ चुका है, चाहो तो तारीख भी देख सकते हो, टेंथ फेब आज ही दिन की तारीख है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे चेक करोगे तो हम लोगों को पता चल जाएगा कि Paytm ने, Paytm नहीं, अलीबाबा ने यहाँ पे क्या कर दिया, शेयर्स को सेल कर दिया है। एंड खरीदने वाले का नाम आप देख सकते हो, साइमल्टेनियसली आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, मॉर्गन स्टैनली एशिया सिंगापुर का नाम देखने को मिल रहा है। तो कितने शेयर्स यहाँ पे बेचे तो आप देख सकते हो दो करोड़ चौदह लाख के आसपास, कितना, दो करोड़ चौदह लाख इकतीस हज़ार आठ सौ बाईस। सो इतने जो शेयर्स अलीबाबा के पास Paytm के देखने को मिल रहे थे वो उन्होंने क्या कर दिए, सेल कर दिए। तो क्या से, शेयर सेल करते हैं तो क्या इसके चलते STOCK CRASH होता है? तो दोस्तों ऐसा ज़रूरी नहीं है, सामने वाले खरीदने भी देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। तो शेयर कभी भी इतना मतलब आठ नौ परसेंट के आसपास की गिरावट क्यों देखने को मिली? यस, प्राइस अगर आप देखोगे तो बहुत ही हेवी डिस्काउंट के ऊपर हम लोग को ये शेयर बेचते हुए देखने को यहाँ पे मिले हैं। तो कितने पे उन्होंने शेयर बेचे? लगभग 642 राउंडेड फिगर कर लेते हैं 642। एंड अगर हम लोग कल के दिन की बात करें तो Paytm का शेयर का प्रीवियस क्लोज क्या था? नियर बाय 705, 700, चलो 705 ही बोल देते हैं। और उन्होंने बेचा कितना? 642 पे। तो आप देख रहे हो 705 किधर और 642 कितना बड़ा मैसिव डिस्काउंट दिया है। सो ऑटोमेटिकली शेयर प्राइस हम लोग को 642 के करीब, मतलब 650 के करीब यहाँ पे आते हुए देखने को मिला है। अगर आपको इसका कैलकुलेट भी करना है तो चलिए मैं थोड़ा कैलकुलेट ही कर लेता हूँ। सात सौ पाँच का था प्रीवियस क्लोज, माइनस 642 कर लेते हैं, इक्वल टू सिक्सटी थ्री रुपये का ग्रैप। तो इंटू हंड्रेड करेंगे, डिवाइड बाय कितने का था, 705 का था। तो डिस्काउंट देखिए कितना, नियर बाय 8.9, मतलब चलिए 9% का डिस्काउंट इन्होंने यहाँ पे दिया। तो ऑब्वियसली स्टॉक भी उतना यूजुअली गिरते हुए देखने को मिल जाता है, इसीलिए Paytm हम लोग को 9% के आसपास गिरते हुए देखने को मिला है। अगर ये 705 के ही आसपास अगर डील हो जाती, मान लीजिए 700 के आसपास, तो डेफिनेटली Paytm के शेयर में इतनी बड़ी गिरावट नहीं होती। सो फाइनली हम लोग को ये पता चल रहा है कि जैक मा की जो कंपनी अलीबाबा हम लोगों को Paytm से अभी निकलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो एक पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए, ये इसीलिए मैं बता रहा हूँ आप लोगों को क्योंकि बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर हैं जो कि सिर्फ इसी चीज़ के चलते Paytm में इन्वेस्टेड थे, या फिर बोलते हैं ना कि उन्होंने अपना माल नहीं बेचा था क्योंकि जैक मा की कंपनी अलीबाबा अभी भी इसमें होल्ड कर रही है, बट फिलहाल अभी वो निकलते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड ये अभी की भी एग्जैक्टली न्यूज़ नहीं है, अभी की मतलब ये तो आज की ही न्यूज़ है, बट इसके पहले भी अलीबाबा ने कुछ शेयर्स यहाँ पे बेचे थे Paytm के। तब भी मैंने आप लोगों को वीडियो में ये सारी चीज़ें कवर की थी कि कभी भी इनको मौका मिलेगा, Paytm कभी भी थोड़ा बहुत ऊपर भागेगा तो इसका ये फ़ायदा ज़रूर उठा सकते हैं। एंड एग्जैक्टली आज आप देख सकते हो कि इसका फ़ायदा उन्होंने यहाँ पे उठा लिया और वो अभी हम लोग को एग्जिट होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ये एक कहानी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो क्या इसके चलते Paytm का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया? तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Paytm के ऊपर बहुत बड़े प्रॉब्लम्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। अभी ये क्या है, सॉफ्ट बैंक। अभी सॉफ्ट बैंक का नाम बीच में किधर से आ गया? अगर आप इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हो तो मैंने एक पूरी कहानी आप लोगों को बताई थी कि सॉफ्ट बैंक खुद बहुत ही ज़्यादा पैसों की तंगी में चल रहा है। ये जापानीज कंपनी है। अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे टॉप लेवल से पाँच साल का या फिर देखेंगे टॉप लेवल से तो बहुत ही ज़्यादा गिरते हुए देखने को मिला है राइट। पिछले एक साल की बात करें तो और भी हम लोग को यहाँ पे टॉप लेवल से अच्छी खासी गिरावट देखने को यहाँ पे मिली थी। सो जो है सॉफ्ट बैंक हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है राइट, इनको भी पैसों की ज़रूरत यहाँ पे रहती रहती है एंड इसका भी इन्वेस्टमेंट Paytm में हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इन्होंने क्या किया था, क्विक मनी चाहिए तो आप सभी लोगों को पता है, उन्होंने बीच में ही Paytm के शेयर्स यहाँ पे बाज़ार में बेच दिए थे एंड इसी के चलते पैसे को रिकवर यहाँ पे किया था। क्या वो पुराना आर्टिकल, हाँ चलिए मिल गया, आप देख सकते हो SoftBank sell Paytm shares for कितना, लगभग लगभग 1500 करोड़ के आसपास की उन्होंने पूंजी जुटाई थी, राइट। एंड ये सबसे बड़ा खतरा अभी भी Paytm के ऊपर हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो खतरा मतलब क्या, तो दोस्तों सॉफ्ट बैंक को बार बार पैसों की ज़रूरत लगती है एंड अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न में जाओगे एंड एफ में अगर आप एंटर करोगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये एक नाम आपको देखने को मिल रहा है, S V F India holding. ये और कोई नहीं है बल्कि सॉफ्ट बैंक का ही इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इनका पहला होल्डिंग कितना था, 17.45%, बाद में बेचने के बाद कितना हो गया, 12.92%। सो डेफिनेटली यहाँ पे सॉफ्ट बैंक को जब भी जब भी पैसों की जरूरत लगेगी, उनके पास Paytm के बहुत सारे शेयर्स है एंड फिलहाल Paytm अच्छा खासा रिकवर होते हुए देखने को मिल चुका है, निचले स्तर से रिकवरी तो होते हुए देखने को मिली है, तो माइट भी वो भी अपना माल यहाँ पे कुछ हद तक यहाँ पे बेचते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को फिलहाल तो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि अगर आप Paytm के शेयर्स में निवेश करने का विचार यहाँ पे कर रहे हो तो ये सारे पॉइंट्स आप लोगों को पता यहाँ पे होने चाहिए। नो डाउट कंपनी ने इस वक्त का जो क्वार्टर थ्री का जो परफॉर्मेंस दिखाया है, जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट हम लोग यहाँ पे बोलते हैं, जो कि कभी भी कंपनी ने नहीं दिखाया था, हमेशा कंपनी लॉस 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 में ही चल रही थी, फाइनल भी कंपनी ने लॉस ही दिखाया है, बट येस जो मेन कामकाजी जो हम लोग बोलते हैं ना मुनाफा, वो हमेशा कामकाजी लॉस ही रहता था। तो इस वक्त कंपनी ने पहली बार कामकाजी मुनाफा मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट दर्ज किया एंड इसी के चलते यहाँ पे एक लटक मतलब बोलते हैं ना लगातार यहाँ पे जो स्टॉक हम लोग को गिरते हुए देखने को मिलता था, लुढ़कता हुआ शेयर देखने को मिलता था, उसको भागने के लिए एक कारण मिल गया एंड इसी के चलते आप देख सकते हैं Paytm निचले स्तर से बहुत अच्छा बाउंस किया। तो रीज़न तो वैलिड था तेज़ी के पीछे का, राइट, बट इसका अर्थ ये नहीं कि अभी भी सब कुछ यहाँ पे नॉर्मल हो चुका है करके। जैसे बोलते हैं ना दिल्ली अभी भी बहुत दूर है, बहुत कुछ Paytm को यहाँ पे करना बाकी है एंड कंसिस्टेंसी वाला फैक्टर मिसिंग है। सो कंपनी ने इस वक्त तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे ज़रूर दिखाया है, तो आने वाले समय में भी क्या कंपनी कंसिस्टेंसी के साथ क्या इसी ऐसा ही परफॉर्मेंस कंटिन्यू रखेगा, ये देखना सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट यहाँ पे रहने वाला है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि बड़े प्लेयर्स बड़े प्लेयर्स इस तेज़ी का फ़ायदा उठाकर हम लोग को क्या करते हुए देखने को मिल रहा है, प्रॉफिट प्रॉफिट तो बोलना नहीं चाहिए, अभी पता नहीं उन्होंने कौन से भाव पे ये शेयर्स खरीदे थे, उनको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है वो तो देखना पड़ेगा, क्योंकि वो बहुत ही अर्लियर इन्वेस्टर यहाँ पे रहते हैं, राइट। सो इतना हम लोग कह सकते हैं इस जंप का फ़ायदा उठाकर वो एग्जिट लेने की तो कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं, ये तो हम लोग यहाँ पे देख चुके हैं। सो अलीबाबा की अगर हम लोग बात करें तो पहले भी उन्होंने शेयर्स बेचे थे एंड अभी के जो बचे कुछ शेयर्स थे वो भी उन्होंने यहाँ पे बेच दिए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो Paytm की बात करें, जोमेटो की बात करें, पीबी फिनटेक की बात करें, कार्ड ट्रेड की बात करें या फिर नायका की भी अगर हम लोग बात करें, बहुत ही संभल कर आप लोगों ने यहाँ पे चलना है।
मैं बार बार आप लोगों को बता रहा हूँ कि कभी ना कभी जाके ये रिकवरी ज़रूर यहाँ पे आएंगी, बट कंसिस्टेंसी है या नहीं ये देखना सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ पे रहने वाला है। अगर नेक्स्ट नंबर पे अगर वापस कंपनी कंसिस्टेंसी नहीं दिखा पाई, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट से अगर ऑपरेटिंग लॉस में आ गई, तो वापस ये शेयर जोरदार गिर के नीचे भी यहाँ पे आ सकता है। ये सबसे बड़ा खतरा इस स्टॉक के ऊपर हम लोग को मंडराते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ये सारे फैक्टर्स आप लोगों को पता होने चाहिए। एंड जिस बात का हम लोग को डर था कि अलीबाबा यहाँ पे वापस अपने जो बचा हुआ स्टेक है वो बेचेंगे, जंप अगर उनको कभी मिलेगा, तो डर भी हम लोग को सच साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो आशा करता हूँ दोस्तों ओवरऑल जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आपके सामने रख दी है। सो आप जो भी चाहे वो सही डिसीजन यहाँ पे ले पाओ। सो वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।